हलो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Motorola Edge 20 Android वाइलफोन में आप जो इस स्क्रीन लोकिंग साउंड सेटिंग को इनेबल कैसे कर सकते हैं यानि की ओन कैसे कर सकते हैं और इस स्क्रीन लोकिंग साउंड सेटिंग जो इनेबल करने के बाद ही सेटिंग काम कैसे करती हैं आज की इस वीडियो हम आपको डिटेल में जानकारी देने वाला उओ तो यहाँ पर आपको जो है इस स्क्रीन लोकिंग साउंड का ये ओप्शन मिल जाएगा इसके सामने एक बटन दे रखा है इस बटन को select करेंगे तो आपका ये बटन जो है blue color में on हो जाता है यानि कि screen locking sound setting आपकी enable हो जाती है अब ये setting काम कैसे करेगी ये मैं आपको बता देता हूँ ठीक है तो आपके mobile phone की volume जो है यहाँ पर full कर लीजेगा एक बार ठीक है तो यहा इस तरीके से तो यहाँ पर जो है आप जब भी screen को unlock करेंगे तो भी sound create होगा ठीक है इस तरीके से तो यहाँ पर जो अगर मेरे second camera से अगर आपको जो है ये sound सुनाई नहीं दे रहा है तो आप इस setting को अपने phone में enable कीजिए और इस setting को use करके देखिए ये definitely काम करता है ठीक है अब यहाँ पर जो है मैं इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूं आपके mobile phone में ठीक है तो इसके लिए आपको करने क्या है mobile का setting page open कर लेना है और आपको सबसों पर यह search setting का option दिखाई देगा इसे select करना है अब यहाँ पर आपको search बार में type करना है screen locking sound ठीक है जो setting क आपको डिरेक्ट इस setting में लेकर आजाएगा और इस setting को highlight करके दिखाएगा तो यह shortcut तरीका है इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में